हेलो फ्रेंड्स, मैं आपकी beautyhost रुखसार। आज मैं आपको बताने वाली हूँ soft gold smoky eyes tutorial. तो चलिए अब मैं स्टार्ट करती हूँ, लेकिन स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जाइए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए स्टार्ट करती हूँ। तो जैसे कि आप देख सकते हो मैंने अपना सारा मेकअप कंप्लीट कर लिया है। अब मैं लेने वाली हूँ ये मेबेलिन का कंसीलर। इससे मैं अपनी आईज़ को अच्छे से प्राइम कर लूँगी। आप चाहे तो आई बेस भी यूज़ कर सकते हो। मैं कंसीलर यूज़ कर रही हूँ और एक ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से मैं इसे फिक्स कर लूँगी। अब मैं लेने वाली हूँ ये मेकअप फॉर लाइफ का आई शैडो पैलेट। मैं जो भी Products Used कर रही हूँ उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो इसमें से जो ये स्किन कलर का शेड है वो वाला यूज़ करने वाली हूँ मैं पहले। अब मैं लेने वाली हूँ ये क्राउन ब्रांड का छोटा सा ब्लेंडिंग ब्रश। ये बहुत ही अच्छा ब्लेंडिंग ब्रश है और इसको ऐसा छोटा सा पॉइंट भी है। इसका नंबर है सी थ्री टू वन। तो इससे मैं लेने वाली हूँ ये जो ब्राउन शेड है, ये पैलेट का ये ब्राउन शेड लेने वाली हूँ। और सिर्फ जो आउटर कॉर्नर है, ये जो आउटर कॉर्नर है सिर्फ मैं इसे यहीं पर लगा रही हूँ। इसी तरह मैं अब इस आँख पर भी लगा लूँगी। तो ये मैंने लगा लिया है। अब मैं ये पैलेट काफ़ी बड़ा है, ऐसे इसमें बहुत सारे शेड्स हैं। तो इसमें का जो ये वाला डार्क ब्राउन है, कॉफ़ी ब्राउन, वो शेड ले रही हूँ। वही ब्रश से ले रही हूँ मैं और एक ऐसी लाइन बना रही हूँ।
ऐसे ऐसे ढप ढप करके फिक्स कर रही हूँ, उसके बाद मैं उसे ब्लेंड करूँगी। इसी तरह मैं इस आँख पर भी कर लूँगी। तो ये मैंने लगा लिया है। अब मैं एक सॉफ्ट गोल्डन शेड लेने वाली हूँ, तो मैं इसी पैलेट में से लेने वाली हूँ। ये जो गोल्डन शेड है मैं ये वाला ले रही हूँ। इसमें काफ़ी सारे गोल्डन शेड्स है, जैसे ये, फिर ये एकदम येलो है, और फिर इसमें ब्राउन वाले मिक्स वैसे भी गोल्ड है, बट मैं ये वाला शेड लेने वाली हूँ। उसके लिए मैं लेने वाली हूँ एक फ्लैट ब्रश। मैं इस आई शेडो पैलेट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो ये मैं इनर कॉर्नर पे फिल करूँगी। तो ये मैंने गोल्डन अच्छे से फिल कर लिया है। अब मैं वही ब्लेंडिंग ब्रश यूज़ करूँगी और उसमें वही जो ब्राउन शेड मैंने यूज़ किया है वही यूज़ करूँगी, ताकि ये दोनों अच्छे से मिक्स हो जाए। फिर से फ्लैट ब्रश यूज़ कर रही हूँ और उसमें गोल्डन वही शेड ले रही हूँ।
अब मैं लेने वाली हूँ ब्लैक शेड। इसी आई शेडो में से मैं ये ब्लैक वाला शेड यूज़ कर रही हूँ मैट, और वही ब्रश यूज़ कर रही हूँ मैं, और बहुत ही कम अमाउंट ले रही हूँ। और सिर्फ जो ये एरिया है आउटर कॉर्नर का उसी पर लगा रही हूँ। इसे मैंने क्रीज लाइन तक ऐसे ब्लेंड किया है। तो ये मैंने लगा लिया है ब्लैक। अच्छे से इसे ब्लेंड करना है। तो ये मैंने अच्छे से ब्लेंड कर लिया है। अब वही फ्लैट ब्रश से फिर से मैं गोल्डन शेड ले रही हूँ ताकि ये दोनों को मैं अच्छे से मिक्स कर सकूँ। इसी से मैंने मिक्स किया है। अब इसी तरह मैं मेरी दूसरी आँख कंप्लीट करती हूँ।
अब जो एक्स्ट्रा प्रोडक्ट मेरे यहाँ पर गिरा है मैं उसे पाउडर ब्रश की हेल्प से रिमूव कर रही हूँ। तो ये रिमूव हो गया है। अब मैं ले रही हूँ मेबेलिन का जेल आईलाइनर। इसे लगाने के लिए एक आईलाइनर ब्रश, इसका भी लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। अगर मैं कुछ भूल जाती हूँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो, तो मैं उस पर आपका रिप्लाई करूँगी।
तो ये लग गया है मेरा आईलाइनर। अब मैं लेने वाली हूँ Eyelash Curler और आज मैं लेने वाली हूँ मेबेलिन का मस्कारा। तो ये मैंने लगा लिया है मस्कारा। अब मैं लेने वाली हूँ ये हाइलाइटर पैलेट। ये ग्लैम ट्वेंटी वन का हाइलाइटर पैलेट है। एक ऐसा एंगुलर शेप का ब्रश ले रही हूँ और अपने आई बोन्स को हाईलाइट कर रही हूँ। अब मैं लेने वाली हूँ एक एंगुलर ब्रश ऐसे, और जो ब्लैक वाला शेड है उसे मैं नीचे स्मज करूँगी। जैसे कि आप देख सकते हो मैंने सिर्फ यहाँ तक ये जो एरिया है इसे मैंने छोड़ दिया है, सिर्फ यहाँ तक स्मजिंग की है। अब मैं लेने वाली हूँ ये आईब्रो पेंसिल। आप चाहे तो ब्राउन कलर का काजल पेंसिल भी यूज़ कर सकते हो। मैं काजल के रिप्लेसमेंट में ये ब्राउन पेंसिल यूज़ कर रही हूँ। ये स्विस ब्यूटी की ब्राउन पेंसिल है, आईब्रो पेंसिल। तो अब मैं लेने वाली हूँ मस्कारा, फिर से लोअर लैश कंप्लीट कर लूँगी। तो ये मेरा soft golden smoky eyes complete हो गया है। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरी ऐसी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बाय।